विमल लाया, हाँ, ला दे, भाई थोड़ा खाना पिना हो जाए, खाना कौन खाता है, खाना सिर्फ बच्चों के लिए हम सिर्फ विमल खाते है, सेफ फूड इट विमल, अपने दुकान का सारा विमल मेरे हवाले कर दे, तुने अगर कोई भी चालाकी करने की कोशिश की तो म विमल थुक दूगा, भाई साब, घाटे का सौदा नहीं है, उसे जितना विमल चाहिए, उसे दे दीजे, कहीं वो विमल थुक कर हमारे टकले को लाल न कर दे, सिर्फ दो दिन हुए हैं, बिना विमल खाय हुए तुझे, खुददार बन, विमल के बिना क्या हालत बना रख यह देख, थुके हुए गुटके की तरह लग रहा है, ऐसा क्या रखाय तेरे विमल में, गुटका ही तो है, मामूली सा, नहीं राजा, विमल के लिए तो जाना जीर है, केशर के हर एक दानी की कसम, साले विमल थुक थुक के ये बजन के प्लेट लाल कर दियें तुने, मेर अगर ऐसे ही विमल खाते रहेगा न, तो कंपनी वाले खुच चल के तेरे घर आएंगे, विमल का ब्रांड मेस्टर बनाएंगे, विमल के फैन भगवान मानेंगे तुझे, लिख के ले ले, विमल नहीं खाया है तो तडप रहा है तू, चिंता मत कर, कसरत करने दे, फिर व विमल खाता हूँ, विमल, वो तो बचता ही नहीं है साहिब, सबेरे सबेरे ही सारा विमल अक्षे सर खरीद कर लेकर चले जाते हैं हुजूर, पर आप कल आईए न, रखेंगे न, चार पांच पैकेट आपके लिए बचा के रखेंगे, चार पांच पैकेट से क्या होगा, तो कहिए न, हुजूर, पूरा पैटी बिचवा देते हैं अपके घर पे, अस्टॉक मंगवा लेंगे, ठीक है बिचवा देना, आप कमाल के हैं सर, नया टपरी खोलाओं साहिब, अच्छा चल रहा है, चाय, सिगरेट, गुटका सब बिखता है, आप भी लिजे न, एकदम मस्त वाला विमल रखे हुए हैं, और पूरा बाजार में सबसे सस्ता में बेचते हैं, आप हमारे पे, बहुत एहसान किया हैं साहिब, ये टपरी खोलने के लिए लोन दिलवाए हैं, वरना इस गरीब को कहां से लोन मिलता, एक बार तो हमारे दुकान का विमल जरूर खाई या, एक्सपाई रीडेट के कारण मेरा ये हाल हो गया, बोलो जुबां के शरी राह में उनसे मुलाकात हो गई, थुकद या मूह पे मूह लाल हो गई